अब आए हो तो जल्दी विवा कार संपन करा हो अरे सबर रखो यार तुम तो आइट के टाइट रहे हो नहीं होता सबर हमारी जवानी और ठंड दोनों निकली जा रही है अरे तो लड़की को तो आने देख तेरे अकेले का है विवारा चादू में वसे एक बात तो है इस सीजन में शादी करने के बड़े फायदे हैं बड़ी बड़ी केड़ी केड़ी बहुवी मिल रही है तो तू भी कर ले यहां क्या अंगूर लेने आया है अरे देख यह आदमी लड़की के कमरे में जा रहा है रोको इसे मैं तांडिल साब का खास हलवाई हूँ मुझे दूलन के मू का साइज लेना है क्यों उसके मू का कवर सिलना है क्या तुझे तू हलवाई है की दर्ची है अरे भाया मुझे उनके मू के साइज का रसगुला बनाना है तो ऐसे ही बना रसगुले साइज फिट ना बैठा तो काट के खालेगी जा चल निकल अरे श्रीमान लेने दो साइज वरना लड़की नराज हो जाएगी अकेली है ना और ये है तांडिल का खास आदमी अबकी तो चला जा पर दुबारा मत आना हाँ बोल अच्छा कहां पर कौन अबे यार यो नया पखेडा कड़ा कर दिया क्या हुआ पंडित जी वो मुच्छो वाला काला काला आदमी तुमारे साथ है मेरे लॉंडे का फूफ़ा है वो अरे वो दारू पीकर तांडिल साथ से जगडा कर रहा है चल करते खुरे कहीं फार दिया वो लॉंडे के फुफ़ा है जी शादी से नराज चल रहा था मुश्किल से मना कर लाई हूँ यह कोई तरीका है डारू पीके विवस्ता खराब करते हो लॉंडिया वालों का इज़त मत्या मेड करते हो अरे समझाओ फुपा को कोई बखेडा ना करें जे बखु करती तुने तो मैंने तुझे एक बार भी जाने को मना किया था और तो दुबारा चल गया अरे मैं खुद ना गया था दुलान ने बुलाया था सफेद वाला दस्गुला मंगाया था उसने हाँ तो निकल अब अब दुबारा आने की गलती मत करना ऐसा है शेरवानी पहन कर ज्यादा उसलो मत एक हलवाई के उपर सैक्डो जिम्मेदारी होती है आ तो यहां बकवास क्यों पेल रहा है जाके जिम्मेदारी समाल जा चल निकल पंडी जी आप चलती फ्री करा दो मुझे शादी की बहुत जल्दी है इतनी ही जल्दी है तो लेकर बाग क्यों नहीं गया इसको अरे यार ये भी कोई बात हुई तुमारी अरे तो पंडी आ क्यों रहा है पंडी जी नराज हो गए तो कर ले ना अपने आप शादी अरे भाई बिया बरात में टाइम तो लगता ही है इतनी आपात है तो मंदिर में ही मंगल सूतर डाल देते इधर है वो तंडेल तेरा कंडेल बनाता हूँ मुझे ढकेले के बागा आगा ऐसा है ये जो डो घूट पीके हमें दिखा रहे हो न ये कोई तरीका है मैं मानों से बाट करने का अब ये बोटर माखे तेरी खोपड़ी पोई दूँगा फ्रीकी पीकर हमको दिखा रहा है बीना नसटो मुझे हर वक्त रहता है बीना पिये भी तंडेल तंडेल पर रहतूंगा तुझे आज समझाओ इसे वरना बरात वापसी कर दूँगा देखो अमारी साधी है शांती से हो जाने तो कोई बखेडा मत करो बहु भी बहुत सुन्दर है अब ये साधी नहीं होगी मैं पुलिस को बुलाता हूँ बोलता हूँ फेरो के टाइम पर डिमांड कर रहे थे हेलिकॉप्टर की सारे अंडर जाओगे लो हो गई साधी है मारी सुन्दर के तु कहा जा रहा है दूलान के कमरे में जा रहा हूँ रसगुला टेस्ट कराने दूलान को बहुत रसगुला कहला रहा है अभी तो टेस्ट करवाया था उल्टे पाउँ किसकले मेरी बहु है वो अरे वो तो गल्ती से रसगुले की जगा में दही बढ़ा ले गया अबे निकल मैं खोदी देखता हूँ फूफा ने ड्रामा कर रखा है अरे दूले राजा अगर दूला नराज हो गई तो फेरो पर भी ना आएगी वो ये एक रसगुला तुमारे लाइफ पर भारी पढ़ सकता है जातो जल्दी आना पर कोई शिकायत ना है अंदर से अकेली है वो अंदर बता भए टांडल तू बाप बनकर बेटी को वुटा करेगा या मैं बढ़मास बनकर उठा ले जाओ लड़की तो राजी से ही जाएगी जी विटा होकर तुम्तो खामुखा गोली बारी पर उटराए अबे अब कहा जा रहा है तुझे दूसरे की औरत के कमरे में बार बार जाते हुए शरम नहीं आती अरे कुछ लोग गाजर के हलवे में मिर्च तेज बता रहे है तो दूलन को चेक करवाना था तो चेक कराने के लिए और लोग नहीं है क्या ला इधर मैं चेक करूँगा यह तो मेटा है कौन बोला था मेट तेज है किदर गया बे हलवा आई बाई तुम्हें हल्वा खिला कर वो पहुंच गया दुलान के कमरे में क्या है तू जा उसे वहीं से मारता हुआ ला जब हल्वा एधर है तो अंदर क्या चेक कराने गया हो बाई गड़बड हो गई नास हो गया मारा ना कड़ गई फुपा बिना बाउ कए लोटना पुटना पुड़ गाब अरे फुपपा इनकी गलती ना है लॉंडी आई भाग गई वो तो भागती मैंने तो पहले ही बोला था बरात समाल के लिए चलो अभी ले जा तू समाल अश यही और मने डार फ़नी वीडियोस देखने के लिए पीम टोन्स को फेस्बूक पर फालो करना बिल्कुल ही ना भूलिये